तो यहां पर एक लेटेस्ट चाइना की जो बीटा अपडेट है रोल आउट होना शुरू हो गई है मैंने अपने फोन के अंदर यही चाइना की जो EU रोम आती है वो फ्लेश करके रखी है रेड्मी नोट 7 के अंदर अगर आप चाहते हो इस EU रोम को कैसे फ्लेश करना है उसका लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में वीडियो अल्रेडी बना चुका हूँ इस रोम का डाउनलोड लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा EU रोम का साथी साथ यहाँ पर आपको चाहिना रोम का भी लिंक दे दूँगा सभी डिवाइस के लिए नोट 7, नोट 7 परो और रेड्मी नोट 5 परो साथी साथ रेड्मी नोट 7S यहाँ पर एक बात आपको फिर से क्लियर कर दूं Redmi Note 7S और Redmi Note 7 दोनों सेम ही डिवाइस है तो उन दोनों के लिए कोई अलग से रूम नहीं आती है दोनों में सेम ही रूम वहाँ पर आपको फ्लेश करनी पड़ थी है तो यहाँ पर दिखा दूं तो लेटेस्ट अब्डेट आप देख सकते हो Miota 981 इसमें लेटेस्ट अंड्रोइट सुक्रेटी पैस 2019 85 का आपको देखने को मिल जाता है क्या-क्या नए आपको अब्डेट में आया है तो वो सब मैं आपको बताऊंगा तो वाट्स नियू में हम देख लेते हैं EU के यहाँ पर आपको पूरा चेंज लॉग दिखा देता है जो कि काफी अची बात है वरना हमको चाइना की जो रेगुलर वाली बीटा अपडेट आती है उसमें चेंज लॉग में आपको वही गिसा पिटा देखने को मिल जाता है जो कि मैंने नोट 5 प्रो में अल्रेडी डाल रखा है अगर आपको यहाँ पर दिखा हूँ तो इसमें अगर आपको चेंज लॉग चलके दिखा हूँ वाट्स नियू तो यही मिलेगा कि अबूइक है क्या है का यहां पर यू काफी स्टेवल काफी उच्छी है यहांको सब आपको आरी इसमें दे खने को मिल चाते हैं जो सब आपको क्या है तो सबसे पहले सिस्टम में आपका जाड़िटर ₹ से इंग ती हो वर सेंवर गया है साथी साथ यहां पर आपका साथ यहां पर Calculator App जो Freeze हो जा रहा था जब आप JCR को Third Party System Form Fonts यूज कर रहे थे उसको fix कर दिया गया है Dex Clause को यहां पर fix करा गया है Lock Screen में आपको Optimization देखने को मिल जाएगा जैसे की है Edit Adjustment, Notification Bar, Visual Style, Optimize the Jump Page After Long Press on the Screen Capture and Switch वगयरा आपको देखने को मिलता है तो यहां पर दिखा दूँ तो इस तरीके से Lock Screen में आपको Fixes मिल जाएगे आप इधर Swipe करोगे तो आपको नए Option देखने को मिल जाएगे जैसे की अगर आपने पहले Notice करा होगा कि अगर आप गलती से भी ऐसे कर दो आपके पूराने डिवाइस में तो यहां पर यहां पर यहां पर खुल जाएगा जो कि कभी कभी आप Misunderstanding होती थी जिससे वह Open हो जाता था तो उसको यहां पर इन्होंने Fix करने के लिए अब एक काम कर दिया है कि Simple आप Camera के आइकन को जब आप Drag करोगे उसके बाद ही यहां पर यह Camera एप Open होता है तो इस चीज के लिए भी काफी अच्छे Fixes इन्होंने दिये हैं यहां पर और बात करें तो काफी सारे और भी फिक्स आपको देखने को मिल जाते हैं जो की Improvement में आपको देखने को मिल जाएंगे काफी सारे मिलते हैं तो सब की जो छोड़ देते हैं आगे बात कर लें कैमरा में तो Optimize System Stability Facial Makeup Optimize Stability of Body Beauty Homepage Copy Reminder Image Quality and Image Quality में आपको यहां पर Improvement देखने को मिलता है यहां पर Power Saving Optimization में Optimize New Version of Power Conjunction Ranking Page तो यहां पर Security App में आपको नया Ranking Page भी देखने को मिलता है जो कि अभी मैं आपको आगे दिखा देता हूं Camera की बात कर लेते हैं तो Camera में दिखाया गया है तो किस तरीके से Camera Quality है तो यहां पर मैं Click करता हूँ एक पे किधर अपने गरेज यह की और आपको दिखाता हूँ यहां पर तो देख सकते हो तुरंथी मैंने Click करी है और काफी अच्छी Literally Quality में आपको यहां पर यह पिक देखने है Note 7 के लिए लेकिन Note 7 में work नहीं करता है यह आपका work करेगा Note 7S के अंदर तो वह चीज भी आपको इसके अंदर देखने को मिलते आती है जो कि काफी अच्छी है लेकिन 48 में इसमें पिक सही नहीं आती है आपको Simple Mode में पिक जादा बैटर आपको देखने को मिलती है Night Mode बग तो इमेज क्वालिटी वीडियो क्वालिटी टाइम लैप्स में वीडियो क्वालिटी को नहीं बाहर कर दिया है कैमरा एप के अंदर जो की सही बात है चलो अच्छा है बाहर ही आपको सेटिंग मिल जाती है जिसमें आप इजली जाके इसको चेंज कर पाओगे जैसे की 1080p 30 fps है टैप करो 60 fps पर भी आप आ जाओगे फिर से टैप करो 720 30 fps 1080p और इतना आपको यहां पर यह देखने को मिल जाएगा तीन वर्जन अलग-अलग तो अच्छा ऑप्शन आपको यहां पर दे दिया है कि बाहर से ही आपको यहां पर चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है स्लो μोशन का आपको side में ही मैंनों मिल जायगा तो slow motion भी आप यहां पर चेंज कर सकते हूं тогда भी उपर यहां पर आपको चेंज देखने को मिल जाता है 721 20 fps के साथ फिर से डावा होगे तो 1080p आ जाएगा तो यहां पर 240 भी कर सकते थे लेकिन नहीं कर सकते हैं लधे को शुमी वाले हैं ठीक है तो इस चीज को आगे चोड़ेते हैं अर यहां पर मैंने नोट्स में सेव करके रखे हुए के क्या-क्या आपको यहां पर नेया देखने को मिल जाता है जो की इंप्रू्मेंट में यहां इपको नया देखने को मिलेगा सबसे पहले है ambient display तो ambient display दिखाने से पहले आपको बता दूँ कि यहाँ पर यह ambient display सिर्फ जिस device में amolet है amolet screen लगी है उसी में work करेगा सबके में work नहीं करेगा यहाँ पर मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि यह feature में नया आया है यहाँ पर यहाँ पर चैसले आपको यहां पर इनने को मिल जाता है तो यहाँ पर देखने को तो नहीं मिलता है जियां इंहोंने यु वालों ने यहaraँ आपको option मिलता था कि turn off यहाँ पी Mewi customization को बंद कर दिया है यहाँ पर अगर तो आपको ambient display और lock screen का option मिल जाएगा जिसके अंदर ambient display में आपको काफी सारे अब नए literally option मिल जाते हैं जो की काफी अच्छे से यहाँ पर work करते हुए भी मिलते हैं लेकिन यहाँ पर आपकी device में work नहीं करेंगे यह मैंने फिर से बता दे रहा हूँ इस सरिफ उन devices में work करेंगे जिनके में AMOLED display दिया हुआ है पहले से वरना आपके phone में यह work नहीं करेगा फिर मत कहना कि work नहीं कर रहा है इसमें आपको कुछ नए-नए settings मिल जाते हैं इसके लावा display time option में आपको और भी edit करने का भी यहाँ पे option देखने को मिल जाता है जो कि काफी अच्छे से आप यहाँ पे इसको access कर पाऊ तो यह काफी अच्छा है लेकिन यार अगर आप देना है तो पूरे device में दे दो क्या है बैटरी हम जहल लेंगे वैसे भी आपकी जल्ली खतम होई जाती है लेकिन यहाँ पे ऐसी चीज़ है तो यहाँ पर आपको हेलो कर देगा जितने वज़े आपको यहाँ पर रिमाइंडर देखने को मिल जाएगा तो यह आपको एक नया नोट के अंदर देखने को मिलता है और बात करने तो security app का update जैसे कि मैंने आपको बताया कि security app में अब आपको जो यहाँ पर बैटरी दिखती है बैटरी के option के अंदर आपको update मिल जाएगा जैसे कि अब आप देख सकते हूं बैटरी यूजर स्टैट्स में जाओगे तो आपको नए तरीके की यूजर स्टैट्स पूरे देखने को मिलते हैं तो यही तरीके की यूजर स्टैट्स अब आपको MIUI 11 के अंदर भी देखने को मिलेंगे अगर आपको यह यूजर स्टैट्स अपने स्टेबल रोम में चाहिए तो लिंक दे दूगा नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके आप डाउनलोड करके अपडेट कर सकते हो बिना पिस प्रॉब्लम के सिर्फ एपी के है डाउनलोड करो अबडेट हो जाएगा तो यह चीज आपको नहीं मिलती है उसके लाव नीचे एक आउटोमेटिक टाक्स का ऑप्शन ऑप्शन मिल जाता है जो की काफी अच्छा ऑप्शन है जिसमें आप आप टास्क कर सकते हो उस टाइम से टाइम सेट कर लो कि उस टाइम पर होता आपको वाला आपको नोट 7 के अंदर देखने को मिल जाएगा इस तरीके से पूरा मैनू मिलता है यहां पर आपको गेम के सजेशन भी देगा अगर आपको डाउनलोड करना है कोई गेम आप डाउनलोड कर सकते हो तो यहां पे गेम काफी सारे दिखा रहा है यह वाला कौन सा गेम यार फ्लेश बना हुआ इसमें तो इसमें डाउनलोड पे आप जाओगे तो इस तरीके से आपको यहां पर यह ओपन होगा तो ठीठा का आपको यहां पर ऑप्शन मिलता है साही साथ सेटिंग्स के अंदर भी आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे प्रफॉमेंस मोड गें D&D का और यह सब बगए आपको इसके अंदर वलता है ओं इसकराइश चैंज करना है इसके अदर करते हैं उर्नाफd सभी ही आपको इसके अंदर भी मिलेंगे और बात कर लें यहां पर तो आपको गेम स्पीड बूस्टर मैंने अल्रेडी दिखा दिया तीसरा और चौथा ओप्शन है किट्स इसपेस तो किट्स इसपेस चलके यहां पर आपको दिखा दो किट्स स्पेस यहां पर देखने को मिल जाएगा जैसे आप जो आपको नए उपशन मिललेगा केट्स स्पेस का तो केंदर आप अपने फोन को केट्स इस तरीके का ऑप्शन अभी चायनीज में लिखा हुआ इसलिए इसको EU Rome सेटा दिया EU Rome में वही option आते हैं जो कि आपका English version में work करते हुए रहें तो वही सारे option आपको EU Rome में देखने को मिलते हैं फिलाल के लिए देख सकते हूँ switching to kid space यह आपको जैसे second space देखने को मिलता था यह चीज जब English में आएगा तब पूरी तरीके से पता चलेगी क्योंकि यहाँ पर अभी ज्यादा समझ में मुझे भी नहीं आ रहा है Chinese में लिखा हुआ है तो यह एक option आपको देखने को मिलता है जो कि I think गैलरी में अपडेट हो गया है सिर्फ कुछ ही devices के लिए तो यहाँ पर गैलरी में चलूँ और आपको यहाँ पर दिखाता हूं कुछ पिक्स वगरा तो एडिट में चलते हैं और आपको filter में दिखाऊंगा तो यहाँ पर आपको sky mode change करने का option मिल जाएगा Redmi Note 7 के अंदर सिर्फ EU Rome अगर आपने डाली है तो उसमें चाइना रोम में अभी तक नहीं आया है अगर मैं आपको Note 5 Pro में यहाँ पर दिखाऊं अगर तो जैसे कि देख सकते हो यह Me Band 4 है जो की इंडिया में warranty के साथ आप खरी सकते हो लिंक आपको मिल जागा description में चेक कर लो तो यहाँ पर आपको filters दिखा दो तो इसके अंदर आपको नहीं मिलेगा चाइना रोम के अंदर लेकिन EU रोम में आपको देखने को मिल जाता है जो की काफी अची बात है तो यहाँ पर गैलरी में क्या update मिला है तो आप जाओगे यहाँ पर photos, album का option देखने को मिलता था यहाँ पर आपको collage बनाने का option देदेगा, उपर ही दे दिया है, clip बनाने का भी option आपको उपर दे दिया है, साइसाथ magic sky का भी एक नया option देखने को मिल गया है, जिसमें आप यहाँ पर वही sky change कर सकते हो, लेकिन इसका एक नया सा option बना दिया है और लोगों ने magic sky करके, कि म gallery के APQ को install करोगे, जी हाँ, आप कर सकते हो, note 7 pro में आपको मिल जाएगा, लेकि note 7 में आपको यह work करता हुआ, नहीं मिलता है, अब पता नहीं क्या करा है, उसके बाद mi ai में आपको कुछ नए option मिलते हैं, वो भी china roam में, eurome में आपको नहीं दिखाएगा, जैसे कि मैंने कह जो china's feature हैं, वही वाले आपको देखने को मिलते हैं, और इसके अंदर नहीं मिलेंगे, जैसे आप mi ai में जाओगे, तो अब आपको यहाँ पर सारे option जो कि आपको advanced setting के अंदर देखने को मिलते थे, buttons and navigation में, short button shortcuts में, जैसे कि press and hold power button 5 second to open shutdown page करने का यहाँ पर option आगया है, हमको पहले गूगल, असिस्टेंट खोलने का option आदा था, other button shortcuts आपको देखने को मिल जाएंगे, wake up air phone, pocket mode, mi ai skill learning, music service setting आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, size authorization, more में आपको unlock text tools के पीच, का वगेरा का option देखने को मिल जाता है, तो यह सब आपको और भी नया इसके अंदर दे interface आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, यह क्या है, तो यहाँ पर जब भी आप कोई नया app install करोगे, तो अब आपको installation interface, कुछ इस तरीके का नया तरीके का देखने को यहाँ पर मिल जाएगा, जिसमें आपको Google Play service जो मैंने इंस्टॉल गई थी, चाइना रो में उसका जाएगा, उसके बाद required permission, 72 permission लेते हैं, उसको आप read कर सकते हो, फिर नीचे आपको install or cancel का option मिल जाएगा, यहाँ पर अगर मैं आपको और option दिखाओं, यहाँ पर आप यह बहतर permission देख सकते हो, क्या-क्या रहती है, यह सब दिखाएगा, फिर installation के time ऐसा process आएगा, install complete आपको दिखाएगा, अब यहाँ पर तो ads नहीं है, लेकिन global room में यह इतना बड़ा ad है, यहाँ पर आपको दिखादेगा, जो कि खाफी अच्छा लगेगा, उसके बाद नीचे आपको और यहाँ पर आप नहीं है, लेकिन इसके लिए ad दिखाएगा कि go to me store to install more apps, बाद आप इनक क्यों रहे कि नहीं, apps है, virus वगरा है, क्या वो चीज़ देखने का option आपको इसके अंदर देखने को मलता है, तो यह चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, केड़ स्पेस मैंने दोदो बार लिख दिया, उसके बाद new weather info in drop down menu, I think आपने notice नहीं करा होगा, literally आप अब इन्होंने ये चीज़ बापिस ले आई है, पहले ये आती थी, लेकिन बीच में इन्होंने रिमूफ कर दी, अगर मैं आपको ये stable दिखाओं तो देख सकते हो, यहाँ पर ये रिमूफ कर दी गई थी पहले, और बीच में आती थी, फिर रिमूफ कर दी, अब इन्हों अब इन्होंने फिर से फाइनली इस जगा को भरने का सोच लिया है, तो इन्होंनों फिर से इस चीज़ को यहाँ पर बापिस ले आए हैं, आप देख सकते हो, वैदर आपको यहाँ पर दिखाएगा, कितना वैदर हो रहा है, क्या टाइम हो रहा है, और ये सब चीज आपक देखने को बिल जाएगी तो अवरॉल काफी अच्छी अपडेट आपको देखने को मिलती है इंस्ट्रॉल करना है तो कर सकते हो लिंक मिल जाए डिस्क्रिप्शन में वीडियो काफी जादा लंबी बन गई